सुबह का नाश्टे का काम हुआ नहीं कि लोगों लंच की तैयारी में सासुमा तो बस हाथ पे हाथ धरे बैठी रहती है बराबर एक बचे आ जाएंगी लंच की टेबल पर खाना खाने मैं इस घर की भूरानी क्या नौकरानी बन गई हूँ नौकरानी नौकरानी? भूरानी में का नै espaço आखानी भूरानी नियुकि दाल मेरे अखना रही है का रहता हम दोज़दा आखान सुन डुक की दोड़का मीन सोचो पर और Chief बिच्एा रहे थे यह यह का क्या मiantलब है मेरी भूनी हुई मूम की दाल दूर दूर तक मषूर है मुषूर नहीं बदनाम कही हैं बदनाम तासुमा वैसे आपको किसी जेल में बावर्ची होना चाहिये था मुद्पिताल में मर्जों के लाईक खाहना होता है देरा कि वो खाना तो आप महीं सकता हूँ? मान सी क मरीज है आप हां हूँ मैं पाकल तब तुझ गर टुम मैं था जुझ दूझ तो खालो मैं तो मत खाए न मेरे हाथ का पकाया है खाना खुछ बना लिजe आपने लिया अलग से घर ले रसोई चुलहा मेरा बरतन मेरे और तू मुझे ही बता रही है कि अलग से खाना बना लेगी तू क्यों नी बना लेगी अलग से खाना साच साच तो फिर पहले क्यों नी बताया अब तक कपका बना चुकी होती मैं चुला चूका अलग से तो अब बना ले मेरी मा, मेरी जान छुच जाएगी जहाँ तो मेरी छुच जाएगी सासु मा इतनी गुलामी करने के बाद भी तारीफ के दो शब्मी ने निकलते आपके मुझसे किसमे भूल से भी कभी छुटी तारीफ नहीं करती हूं और घर का काम करना हर बहु का फर्ज बनता है आप भी तो बहु बनके आई थी न इस घर में लेकिन अब मैं सास हूँ और तुझे खाना बनाना है तो अपनी सास के हिसाब से बनाना है वर्नो मैं खाना बनाऊंगी ने मत बना, मत बना नहीं है मुझे कोई जरूरी मत बना खाना मेरे लिए मत बना ये देख ये देख ये क्या पर रही है आप मेरे दोनों हाथ सलामत है मैं पका लूँगे अपने और अपने पती के लिए शुक्रिया शुक्रिया आपने अपने साथ-साथ मेरे पती का नाम नहीं जोड़ा फिर है मेरी बना सकती हूं मेरे और मेरे पती के लिए खाना तो जा ना जा बना जाती हूं अरे अरे ये क्या कर रही है तो ये बरतन मुझे मेरी मा ने दिये है सो मेंसे लेके जा रही हूं जा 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 गिन के लेके जा या पूरे तीनी तो पतीरी लाई थी तो अपने माा के यहां से, अपने रसाए में, क्यू entering ऐना मेरी हैं? then, Do you tell me? जहां से विए मेने खरी दी नहीं? जहां से तुम्ही टीना थी, व हो वे खरी ती and I will not lose us, what happens you? तो घर के बीदो तुकड़े हो जाएंगे एक टुकड़ा तुम्हारी मां का और एक टुकड़ा आपकी बहु का इन्हें रोकना पड़ेगा लेकिन कैसे पापा कैसे पता नहीं ना अरे तुम्हारी मां अमारी बात सुनती है नहीं तुम मेरी पत्नी मेरी बात कहां सुनती है पापा कितने मिलते जुलते हैं न ये सास और बहु हां और फिर भी आपस में इतनी लड़ती जगड़ती रहती है करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे हमारी सोच यह कहती है कि हमारी बहु हमारी बात नहीं टालेगी हाँ और मैं भी यही सोच रहा हूँ कि मा मेरी बात ज़रूर बानेगी मा मेरी अच्छी मा समझ रही हूँ सब समझ रही हूँ अपनी पत्नी की तरफदारी करने यहां आया है न तो मा, भाला तो ना समझ है, बच्ची है अपनered, लेकिन आप तो समझदार हो, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए वा, बेटा मा, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए? अपने पत्ने से जाकर क्यों नहीं कहता? कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए तो और मैं क्या करू ससुर जी चुप चप उनकी ताने सुनती रहो क्या नहीं नहीं तुम तानों के बदले ताने दो उल्टे जवाब दो करती रहो तू तू मैं मैं लेकिन इस तरह अपना चूला अलग बत करो कुछ हमारा सोचो अरे हम कैसे खाएंगे तुमारे सास के हाथ का बना हुआ खाना खाने की आदत है माँ प्लीज माँ मान जाओ मेरी खाथ प्लीज ठीक है मेरी ममता का फाइदा उठा रहा है ना तू मान जाती हूँ वाँ माम इसका मतलब नो जगडा बतवारा खतम एक शर्थ पर कॉंची शर्थ अगर तेरी बीवी मुझसे माफी मांगे तो यह कैसे हो सकता है माम तेरे डाटने से तू उसे डाट कर ये कहें कि वो मुझसे माफी मांगे जाना अभी क्यों अभी क्यों चेरे का रंग इतना उड़ गया इतना लरता है तू अपनी बीवी से फिर जो रुका गुलाम क्या अ हम यही होगा आधा भंगán तौषा साट का ड़ी बेंडी तुमारी अधा टमातर तुमारा आधा टमातर तुमारी सास का अधा चुला मेर्ग यहेजना पादा चुल्प पर अधादा चुला अधा चुला सासब 창ak है कि चूले करेंगे उडायोंगे निया क्या प्रवाइब करेंगे दिया किखेंगे आपकेमेरी हाथ का खाना पसंद है यही तेरी सजा है तु रोज उसके हाथ का बनाए हुआ खाना खाएगा है मैं तेरे पापा को छूने तक नहीं दूंगी बहु के हाथ का बनाया हुआ खाना मैं अभी जाकर उनसे पैसे लेती हूं नया चूला खरीदने के लिए किया तुम भी नया चूला खरीदना चाहती हो हाँ मां भी तु जारी है नया चूला करीद मेरे हाथ मेरे हैं डुगडुगी हो और हम बंदर हो रहे हैं अरे नकल मैंनीं तू करीए मेरी तरह नया चूला खरीदकर आ एफ क्रिता ह PRESýnd अब तो नया चूला नहीं खरें देगे? सासु माम, मैं एक समझदार गहिनी हूँ घर में अल्रेडी एक चूले के होते हुए मैं क्यों एक नया चूला खरिद कर अपने पती के पैसे बरबाद करूँ? रे लेकिन ये मेरा चूला है, मैं इस पर खाना बनाओंगी इसका मतले आप नया चूला नहीं लेंगे? नहीं तो फिर नया चूला मुझे लेना ही पड़ेगा ये चितिंग है, तो देबल गेम खेल रही है मेरे साथ देवकी, हमें भूक लगी है रादा, खाना बना के नहीं? मुझे पहले एक चूला तो मिल जाए खाना तो मुझे भी बलाला है लेकिन चूला तो सुर्फ एक है तो क्या हो गया? सेगडिया तो दो है ना? एक सेगडी देवकी की, एक सेगडी बहूकी पापा, क्या बाद कही है? इसे कहते है इसे कहते है, बॉडन साजा चूला पापा क्या प्लान निखाला है पापा? अरे आगे आगे देखो होता है क्या इस मौके का पूरा पूरा साइदा उठाएंगे हम क्यासे क्यासे? देखो, जब दो गिल्लिया जगडती है ना तो मौज उड़ाते है बंदर आपने मुझे बंदर का पापा जब मा और रादा को इस प्लान का पता चलीगा तब तो दोनों अपने आप अपने रास्ते आजाएगी बंद गया खाना? रुको भी देखो रहे हो ना एक ही तो सेगडी है क्या क्या खाला पकेगा मेरा खाला तो कब कब बंद गया मेरे बैटे को कच्चा खाला खाले की आज़त नहीं है कच्चा चबा जाओंगी तुमें ऐसे कहने वालों को क्या पता पका हुआ खाला कैसे होता मैसे सरमने भी तो देखो क्या पक रहा है आपकी यहाँ पीली दार पेचारे पापा हमारे एख तो मसूर की डाल बन रही है अरे यह क्या मसूर के साथ करेला अरे अरे मेरे रवी बैटे को करेला बिल्कुल पसंद नहीं कोई बात नहीं है हम तुम्हें हमारी यहाँ का गोवी दे देंगी जिसे भी घोवी खानी है वो अपने घर में बनवाए अपने नौकरानी से वाबा ठीक है रहे है माँ लोट वरी हम एक्सचेंज कर लेंगे हम आपको थोड़ी से मसूर की ला ले देंगे शर्त ये है कि और कोई भी नहीं कहाएगा मेरी मसूर की दाल ससर जी और टेस्ट करके देखते लीजे कैसे बनी है मेरी दाल वाव अच्छी है लेकिन तुम्हारी सासुमा उसमें नमक भी डालती है लटा में नमक डालना भूल गई नमक घर में नमक भी नहीं है रावी कोई बात नहीं है पडोसन से माँग लो इसकी सुरत ऐसी है लेकिन दिल की बहुत अच्छी है मना नहीं करेंगी क्यों पडोसन क्यों देवकी है यसे मना करने की क्या बात है अडो उस पडोस में तो लेंदीन चलता रहता है लो रावी बेटे वो कॉन से फिल्म थी अमिता बच्चन और राजिश करना की वो वाली क्या ना याद आया नमक हराम क्यों योकी अब तो तुम्हारी डाल गल गई ना पिलकुल देख लीजिए अरे यह तो अच्छी खासी दावत है दो दो दाले चार चार सबजिया वा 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 मत किया कीजे किसी को बहुत जलन होती है अरे बहु अब टाइम कहा मिलने वाला है जलने को काम बहुत बढ़ गया है है न देवकी और बिचारी राना को भी कितनी मेनद करनी पड़ती है पहले कैसे मिल जुल करके सब काम हुआ करता था सुबह एक ने किया शाम को दुसरी ने किया लेकिन अब दोनों को डबल मेनद करनी कुरती है दोनों है तो खुष न देखो देखो ना खुशी कैसे तपक कर रही है इनके चेहरों से और क्या चाहिए पापा कुछ नहीं कुछ नहीं का कि और ते खुष तो हम भी खुष यह कह दो कि तुम क्यों उठ गई मेरा पेट भर गया है राधा तुम्हें में तुम कुछ नहीं खाया मुझे भूक नहीं है चलो यह अच्छा हुआ अब कम से कम अडोस पडोस की ताग जाग तो बंध हो गई शुकर है थोड़ी प्राइवेसी तो मिल गई यह क्या रहा है उल्टा पर्दा क्यों लगा रख है उल्टा पर्दा? हाँ डिसाइन तो उस तरफ है देखा देखा किती चलाख है आपकी माता जी मैंने भी इस पर्दे के आधे पैसे भरे है तो मेरे यह उल्टा पर्दा क्यों? अरे वा रेउकी वा क्या खूबसूरट डिजाइन है इस पर्दे का तुम्हारे साड़ी से मैच करता हुआ है ना? और पर्दे का उल्टा हिस्सा मैच करता है उसकी उल्टी जिन्दगी से इतने इंसल्ट कैसे पती हैं आप? क्यों? क्या हुआ मुझे? जाके बात कीजिए अपने मातर जी से बात की कभी हिम्मत नहीं हुई मुझे कुछ कहने की तो बेटा क्या कहेगा? देखिए मैं गर चोड़के चली जाओंगी या आध्रे खर को भी चोड़कर चली जाओगी? हाँ ठीक है मैं बात करता हूँ ठीक है मैं बात करता हूँ मैं आए काम इन? रवी बेटे कब जा रहा है तो अपने बीवी को छोड़ने उसके माई के? कभी नहीं क्या पताने के लिए भेजाए तेरी पत्नी ने यहाँ? बात पर्दे की है अच्छा? क्या क्या? वो पर्दा नहीं ये वाला पर्दा ये पर्दा? ये अच्छा है इवे? आपकी पत्ती ने मेरी पत्ती के साथ चला की किया है दोगा दिया है उसे रवी जवाज समाल कर बात करा? जानता है न किसमें इल्जाम लगा रहा है? जवाब दीजे मेरा अच्छा बैट किया है मैं जवाब देखे मैं रवी बोल रहा हूँ अभी अभी मैंने जिन से बात की उनकी पत्नी पर इल्जाम लगा रहा हूँ मैं चुप रही है अब ये मेरा फिल्ड है मेरी पत्नी पर इल्जाम लगाने से पहले ये तो देखो कि तुम्हारी पत्नी क्या है क्यों क्यों क्या किया है मेरी पत्नी ने अरे उसने तुम्हें अपने वश में कर लिया है तभी को अपनी तरह मत समझेगा तुम कहना क्या चाहते हो मैं अपनी पत्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् तुम्हारी आपकी! तुम्हारी आपकी! तुम्हारी आपकी! विस्त गर्वर हो गई पापा! यह बेटे! पाप बेटे के तु तु मैं मैं! तुच्छ दो चोम दो अगर चोड़ कर जा रहे हो! राथा, माप, प्लीज बच्छाओ! प्रहुरि को चोड़कर नहीं जा सकती आप की बछे से बीज़ कर जा रही हुर आप ही और आपी मुझे जली याद कर उस दिन工 बनके आई थी हां याद है मुझे वो दिन बहुत अच्छी तरह से याद है कितना रोही थो मैं अपनी मां को याद करके तभी मैंने तुम्हें अपने प्यार भरी गोल्ड में बिठाकर तुम्हें अपनी बेटी बना लिया था मैंने भी तो हर बार आपकी बेटी बनकर आपका साथ दिया अरे तुमने तो मेरी बेटी को ही भूला दिया वो तो भूलने लायक है अच्छा अरे अब तक तो तुम्हारी मा भी तुम्हें भूल गई होगी अच्छा तभी तो हर रोज उसकी चिक्टी आती है मेरे यहाँ वो कंफर्म करने के लिए कहीं तुम आतो नहीं रही बिल्कुल नहीं इनफैक्ट मुझे हर बार इंवाइट करती है कि बेटी तुम आई क्यों नहीं तो जाना अपने मा के घर जाना अरे लाम कर तो दिखा इस घर की दहलीज को आप भी तो जा रही है इस घर को छोड़ कर हाँ तो और मैं क्यों करूँ कुछ भी कीजिए लेकिन इस घर की तुतु मैमे को इस घर के अंदर ही रहने दीजिए हाँ तु भी अपनी तुतु मैमे को लेकर अपने घर से बार जा रही है लेकिन आप भी तो लाएए इसे घर के दर्वाजे तक तो तो आपस भूग ना आप पुरिये, तुबूर, आप, तु, आप, तु, आप, तु, आप, खुबूर यह मैं क्या कर रही थी? अपनी ही तु तु मैं में को छोड़ कर जा रही थी बाप रह मैंनें रह सकते तु, आप के बितना, मैं तु मती हुआ हुए इसलिए मुझे गँराढ़ हो रहा है मुझे चक्कराँ मैं थूम एरूरे साफ्म रादः, अढे हैं सेट्व। थोड़े चक्कराँ मैं मैं वाल, तुम्ने स wrapped guki अरे, मैं भी दॉक्रिक बुला दो हूँ नहीं, नहीं, रवी झाको मैं बहुत थक गही हुँ ना थोड़ा आराम करती हु, ठीक हो जाओंगी लेकिन आज रात का खाना तुम अपने मा के याग खा ले ना खाना टेस्टी नहीं हुआ तो क्या हुआ मा आखिर मा हुटिये हैं 62 001 थना मा, मा. क्या हुआ, मा, वह बुह को बहु को ईतंदीस बुखार है मा उसे बहु को उखार है। बहु, बहु.. बपा इन दिनों को अकिला हुआ चोड़ दो अब क्या हुआ तुझे कुछ नहीए। जलूट अरे, वाह, वेरीवर्ट, तुझे तो तेज बुखार है, ये तो होना ही था अब तो आप खुश हो गई ना मेरी खुशी कि तुझे कब से परवा होने लगी, हाँ पढ़ी रही इसी तरह अच्छी लग रही है तू देखा न, अब तेरे पती के लिए भी मुझे ही खाना बनाना पड़ेगा तुन्हे कुछ खाया है किने दिन बर नहीं, क्यों नहीं तेरी माँ आने वाली है तुझे याग खिलाने के लिए बिवकोफ, तुझे कब अखल आएगी तु जानती है तु क्यों बिमार पड़ी है हाँ, क्यों? आपके नजर लग गई है मुझे खर में भी उल्टे सिदे जवाब देना बन नहीं करेगी तू तो आप ये तु मेरे मुखार का लिहाज नहीं कर रही है अरे बागल तेरा लिहाज करके इखाना बनाने जाने वाली हूँ मैं तु जानती है तरी बिमारी की वज़ा क्योंकि तुने अपने हाथों का बनाया हुआ खाना खाया है और उजे तो आदत है मेरे हाथों का पका हुआ हुआ खाने की तभी तो आठाठ रोटिया और धेर सारे चावल खाया करती थी तू और आपने इन तीन चार दिनों में दो चार निवाले नहीं उतरे है तरे गले के नीचे पढ़ी रहे पढ़ी रही यहाँ पे मेंसे क्या खायेगी तू दाजावल बना दीजे तो और्डर मत करा मुझे क्या बनाने और क्या नहीं बनाने सास हूँ मैं तेरी तेरी फेवरिट बेंडी और रस्से वाले आलू बनाने वाली हूँ मैं खाना खाने के बाद दवाई भी लेनी है और तक तक अगर तू यहाँ से हीली तो एक छपड मारू भी बड़े खुश हो रहे थे हमारा पार्टिशन देखकर अंग्रेज कही के ठीक कर दया मेरी बहू को मा क्या देती हूँ अच्छा है ना हमेशा क recurring नमक कम मिर जयादा भूलती रहे भूलती रहे के अरही नहीं स्सुमा आप मुझसे माफी बोलने तो दे मुझे मैं तुछे माफी थोड़े ही माँगऊंगी मैं तो कह रही थी कि मैं तुछे माफी की उम्मिद ही नहीं कर सकती मा, इसका मतलब आपने रादा को माफ कर दिया अरे, सास बहू को माफ नहीं करेगी ठीक कहां आपने, सास बहू को कभी माफ नहीं करेगी लेकिन मा बेटी में माफी का सवाल ही नहीं उठता सासुमा, मैं आपको कव्भी छोड़ कर नहीं जाऊंगी अरे मैं तुझे जाने ही नहीं दूंगी इतना प्यार करती है आप मुझसे हाँ फिर अगर तू यहां से चलीगी तो घर का काम कौन करेगा काम हाँ सासुमा काम तो हम दोनों को करना है एक जरूरी काम आईए मेरे सौद झाँ